जब हिंदुस्तान के अंदर मंदिर बंद हो सकते हैं तो धर्म और जाति से ऊपर उठ करके हिंदुस्तान की सरकार को हिंदुस्तान में जामा मस्जिद और जितनी भी मस्जिदें और मदरसे हैं जहां पर पांच समय की जो नमाज अदा की जाती, उन सभी मस्जिदों को बंद करना चाहिए, क्योंकि कोरोना फैल रहा है।
अपने विवादित बयानों को लेकर सुर्खियों में रहने वाली हिंदूवादी नेता साध्वी प्राची ने एक बार फिर विवादित बयान दिया है। उन्होंने देश में coronavirus के फैलने के पीछे कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी को जिम्मेदार ठहराया है। इतना ही नहीं, उन्होंने कहा कि अगर देश में कोरोना के डर से मंदिर बंद हो सकते हैं तो मस्जिदों को भी बंद कर देना चाहिए। साध्वी प्राची ने मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से खास तौर पर अपील की है कि वो UP में मस्जिदों को तुरंत बंद करवाएं, क्योंकि कोरोना मस्जिदों तक पहुंच रहा है। उन्होंने बताया कि पांच वक्त की नमाज बंद होनी चाहिए क्योंकि कोरोना फैल रहा है। कोरोना तो वहां भी जाएगा, मंदिर में जाएगा तो मस्जिद में भी जाएगा, इसलिए पांच वक्त की नमाज बंद होनी चाहिए।
ये बात सच है, वैष्णो देवी मंदिर बंद हो गया, सिद्धिविनायक बंद हो गया, और भी बहुत सारे मंदिर हैं हिंदुस्तान के अंदर कोरोना के डर से बंद होते जा रहे हैं। उसका कारण है क्योंकि हिंदुस्तान का हिंदू बहुत सेंसिटिव है, लेकिन कुछ लोग हैं इस देश के अंदर जो कि मुझे कहना नहीं चाहिए, मैं उनसे ना कह करके सरकार से आ, निवेदन करती हूँ, सिफारिश करती हूँ हिंदुस्तानियों की तरफ से, जब हिंदुस्तान के अंदर मंदिर बंद हो सकते हैं तो धर्म और जाति से ऊपर उठ करके हिंदुस्तान की सरकार को हिंदुस्तान में जामा मस्जिद और जितनी भी मस्जिदें और मदरसे हैं जहां पर पांच समय की जो नमाज अदा की जाती है, उन सभी मस्जिदों को बंद करना चाहिए, क्योंकि कोरोना फैल रहा है। कोरोना तो वहां भी जाएगा, जब मंदिरों में जाएगा तो मस्जिदों में कौन सा नहीं जाएगा। इसीलिए पांच समय की जो नमाज है ये बंद होनी चाहिए हिंदुस्तान के अंदर, और विशेषकर योगी जी uttar pradesh में तो जल्दी बंद कराओ, क्योंकि ये मस्जिदों तक घुस रहा है, इसकी बहुत ज़रूरत है।
भारत में coronavirus तेजी से पैर पसारता जा रहा है। coronavirus के संक्रमित मरीजों का आंकड़ा बढ़कर एक सौ बारह पहुंच चुका है। देश के तेरह राज्यों में coronavirus के पॉजिटिव केस सामने आ चुके हैं। महाराष्ट्र में सबसे ज्यादा तैंतीस कंफर्म मामले हैं। केंद्र और राज्य सरकारें coronavirus को लेकर सतर्क हैं। कई जगहों पर कोरोना के संक्रमण से बचने के लिए धारा एक सौ चौवालीस लगा दी गई है। बरेली से कृष्ण गोपाल राज के साथ अंकित सिंह की रिपोर्ट, UP Tak.